किस तरीके से उमेश पाल का परिवार, उनकी पत्नी ये मांग कर रहे हैं कि atiq ahmed को हो तो फांसी हो, उसके अलावा कुछ नहीं। सुनिएगा क्या कुछ कहती हैं atiq ahmed की पत्नी। atiq ahmed मामले में उमेश पाल की पत्नी जिनकी हत्या कर दी गई।
मैं न्यायमूर्ति से सिर्फ अपील यही करूंगी कि उन्हें जो है सज़ाए मौत दे, फांसी की सज़ा या तो इनकाउंटर। लेकिन अगर ये अगर ये रहते तो इनके रहने पे वो सज़ा देते, उम्र कैद की तो मंजूर रहता, लेकिन आज वो नहीं है। तो मैं न्यायमूर्ति से सिर्फ यही अपील करूंगी कि उन्हें फांसी की सज़ा या या तो इनकाउंटर, जेल ना भेजे। जेल से वो फिर से उत्पात मचाएगा और उत्पात मचाने के कारण है कि ये देख चुके हैं कि उमेश पाल को जो है उन्होंने निर्मम हत्या करवाई अपने बेटों के द्वारा, तो कल को हो सकता है कि अगर वो जेल में चला जाए तो कल फिर से वही सिलसिला स्टार्ट कर दे, मेरी भी हत्या कराए, मेरे परिवारों के मेरे परिवार में सभी सदस्यों की हत्या करवाए, हो सकता है। इसलिए मैं ये चाह रही हूँ उनको न्यायमूर्ति न्यायमूर्ति जी यही मैं चाह रही हूँ आपसे कि उन्हें आप फांसी की सज़ा या इनकाउंटर करवा दीजिए। वो उनको छोड़िएगा नहीं, चाहे वो अतीक हो, चाहे अशरफ हो, चाहे उनका बेटा हो, कोई भी।
atiq ahmed और उनके परिवार के लोगों को सजा होने जा रही है, तो क्या कहेंगे आप इस पर?
अभी आपने कहा कि atiq ahmed के बहुत ज़्यादा केसेस हैं, लेकिन किसी ने जो है उस पर कुछ कर नहीं पाया, क्योंकि कार्रवाई इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि जो भी घर का सदस्य ख़त्म हुआ तो सब औरतें शांतपूर्वक बैठ गईं कि आए आगे कोई सिलसिला ना चलने पाए, मैं लड़ने में असमर्थ हूँ, ये सब सोच करके उन्होंने किया। लेकिन आज मेरे साथ शासन प्रशासन सभी लोग हैं। मैं भी शायद हो सकता है कि ऐसे डर के मारे मैं भी बैठ जाती, लेकिन आज मेरे साथ शासन प्रशासन सभी लोग सहयोग मेरा कर रहे हैं। तो मैं यही मांग करूँगी न्यायमूर्ति जी से कि जिस तरह से सभी डर गए हैं, आप मत डरिएगा और आप इस जो दंड है इसको ज़रूर दीजिएगा कि इसको उम्र कैद या उम्र कैद सज़ाए मौत दे, उम्र कैद ना देकर सज़ाए मौत दे या तो इनकाउंटर करवाए। मुख्यमंत्री जी बहुत बड़े हैं, संत हैं, वो मेरी व्यथा को समझ सकते हैं, वो मेरे पिता समान हैं। आज उनकी बेटी अभागी हो गई है, साथ में उनके कोई नहीं है। वो मेरा साथ दे, मेरे आदमी के निर्मम हत्या का बदला मुझसे दिलवाए कि कम से कम वो जो है वो बैठे सब कुछ करा सकते हैं, चाहे तो जो भी, लेकिन उसकी हत्या होनी ज़रूरी है। वो अगर नहीं रहेगा, वो अगर रहेगा तो कल को शायद अगला टारगेट बन जाऊं। तो इसलिए बाबा जी उसे छोड़िएगा नहीं, उसकी ज़रूर हत्या करवाइएगा, चाहे जैसे करवाइएगा। मैं आपकी न्याय पे भरोसा रख रही हूँ।